गुर्णी टेडर्स आज चार स्टॉक्स हम ने आप लोगों को दिया थे रेट करने के लिए जिसमें से सबसे पहला था कोटक महिंदरा के अंदर के अंदर क्या बोला था कि डे टाइम फ्रेम पर इसके अंदर रेट केंडल फॉर्म होगी इसके अंदर शॉर्ट सेलिंग करने के लिए लेवल्स में आपको बताया थे कि जैसे ही प्राइस आपका 1775 करने चाहिए आपको यहां पर बस शॉर्ट मार दे रहा है प्राइस देखे ओपन हुआ उपन हुआ उपन होने के बाद में इसने अप्सेट का मुव दिखाया जब यह वापस से नीचे के तरफ आना तो फिर दुबारा यह उपर गया नहीं है और गिरने के बाद में इसने में हमारी टार्गिट से ज्यादा का मुव बंट दिखाया है दूसरा जो स्टॉक तो ओंजीसी के अंदर में बोला था कि शॉर्ट करना एक रेट केंडल ही फॉर्म हो सकती है बट यहां पर क्या है कि डे फॉर्मेट में इसके अंदर एक ग्रीन केंडल बनी है और प्राइस हमारा हमारी लेवल के नीचे आया ही नहीं तो किस तरह से किसी भी तरह का कोई ट्रेड एंग्जिक्वेशन ही नहीं है क्योंकि इस वाले लेवल के नीचे ही हमको श नहीं नीचे ही रहा ग्रीन केंडल फॉर्म होनी थी रेट केंडल बिन गई जाने दीजाए दूसरा सेम सेक्टर के स्टॉक इंडिया बॉल हॉजिंग पिनास तो पूरा सेक्टर ही आज पूरे दिन नीचे गिरा है तो यहां पर देखिए यह स्टॉक भी नीच अब बात कर होते होते हैं मार्केट आप देख लिएगा एक रेट केंडल ही फॉर्म होती हो नजर आएगी अगर अगर यह स्टॉक ऊपर के तरफ गया तो जाने दो फिर हमें इससे मतलब नहीं है हमें शॉर्ट सेलिंग करनी और इस लेवल के पास से शॉर्ट सेलिंग करनी टार्गेट 0.5% मिलेगा लेगर चुप चा बहर निकल जाएंगे एक बाइप प्रॉफित में आगें तो दबारा फिर लोस में जाना नहीं ही स्टॉक है मारे पास हल का है हल के दिन से लगातार इसी लेवल से गिरता चल जा रहा है यहांसे भी यहांसे भी यहांसे भी अगेञ और फिय कल के दिन हमें इसके अंदर करना है शॉट क्योंकि डे टायम फ्रेम पर इसके अंदर रेट केंडल फॉर्म हो सकती है लेवल कहुंसे होगे 2448, 2448.45 इस लेवल के पास ही हमें इसके अंदर शॉट सेलिंग करेंगे तर्गट 0.5% का है एक red candle का कल हम लोग वेट करेंगे थर्ड इस टॉक हमेरे पास है हिंड आलको हिंड आलको के अंदर हमें कल के दिन सिर्फ बाइंग करनी है बाइंग करने के जो एरिया होंगे जो लेवल्ट होंगे वो ये वाले या तो upside के lines हम लोग buy करेंगे या तो फिर इस फ़री lines से buy करेंगे selling नहीं करेंगे इसके बाद में सबसे last stock हमारे पास है Reliance के अंदर भी हम लोग सिर्फ और सिर्फ buying ही करेंगे, selling नहीं करेंगे buying करने का जो area है 2322.60 and 2315.30 यहां सेम्लों के अंदर सिर्फ buying करेंगे तो Reliance and Indal को इन दोनों के अंदर कल के दिन green candle form हो सकती है and HAL, HT SPANK इसके अंदर कल red candle form होती हुए आपको नजर आ जाएगे इन चारों ही stocks के लेवल अपने public telegram चैनल पर भी हम शेर कर देंगे तो वहां से एजिली आपको यह लेवल देखने को मिल जाएगे थैंक्स and अब हम लोग मिलते हैं अपने कल की trading session में we will meet again